Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो ध्यान दीजिएगा। और rectangular sheet of paper 44 centimetre by 20 centimetre is rolled along its length to form a cylinder. Find the total surface area of the cylinder thus generated. मतलब कह रहा है कि एक पेपर है, ठीक है, और इसका लेंथ दे दिया है 44 सेंटीमीटर और एंड ब्रेथ दे दिया आपका 20 सेंटीमीटर। अब इसको क्या किया जा रहा है, रोल किया जा रहा है। What is the meaning of roll, ठीक है, ये समझिए आप। रोल का मतलब क्या होता है, along its length to form a cylinder. तो इसके लेंथ के अलोंग इसको रोल किया जा रहा है, मतलब कि इसका लेंथ क्या है, ये वाली लंबाई जो है लेंथ है, तो इस लेंथ के अलोंग इसको रोल किया जा रहा है। मतलब रोल करने का मतलब कि इसको यहाँ से फोल्ड किया जाना, फोल्ड कर रहे हैं हम अपने हाथों से, ठीक है। तो फोल्ड करेंगे जब, तो ये वाला जो वर्टेक्स है वो इस वर्टेक्स से आके मिल जाएगा और ये वाला वर्टेक्स जो है इस वर्टेक्स से आके मिलेगा, तब एक Cylinder फॉर्म हो जाएगा। मतलब ये पूरा आके यहाँ से जो है फोल्ड करने के बाद इसमें आके मिल जाएगा और इसको भी फोल्ड करने के बाद इसमें आके मिलेगा। तो जब मिलेगा तो एक्चुअली बनेगा इस तरह से। ये जो वर्टेक्स है, मान लीजिए कि ये वर्टेक्स ए है और ये वर्टेक्स बी है, तो ए और बी वर्टेक्स, यदि बी यहाँ पर है तो ये दोनों मिल करके बना देंगे एस, सॉरी, मतलब कि ऐसे, मतलब ए और बी को मिला देना है, ठीक है, और यहाँ से इसको भी मिला लेना है। जब मिलाएंगे तो ये बन जाएगा आपका ऐसा, ठीक है, और ये हो गया ऐसे, लेंथ, लेंथ तो वही रहेगा। फिर यहाँ पर जो है इधर भी ऐसे ये वाला मिल जाएगा आपका, मीन्स ऐसे करके ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ये बन जाएगा तो इसका जो बेस होगा वही 20 सेंटीमीटर होगा, क्योंकि ये जो, ये जो ब्रेथ है ना वही फोल्ड होने के बाद पूरा बन गया है सर्कुलर पार्ट। सर्कुलर पार्ट जो बना हुआ है यहाँ पर, ये जो, ये जो पेरीमीटर है बेस का, इस Cylinder का, वही हो जाएगा 20 सेंटीमीटर, ठीक है, यही हो जाएगा 20 सेंटीमीटर जो ये सर्कुलर पार्ट बन गया है बेस का। और अब निकालना है इसमें कि ये जो Cylinder बना हुआ है इसका टोटल Surface Area क्या होगा। तो ये बताइए, यदि ये एक पेपर था, पहले एक पेपर है, पेपर को फोल्ड करके हमने बना दिया Cylinder. अब Cylinder जो बना हुआ है इसका ऊपर का जो सरफेस है वो नहीं है, नीचे का जो सरफेस है वो भी नहीं है, ठीक है, और ये हालो Cylinder बन रहा है, तो इसका टोटल Surface Area क्या होगा, जो इसका बाहर का जो Surface Area होगा, मतलब कि कर्व्ड Surface Area, उसी को बोलेंगे टोटल Surface Area, क्योंकि और कोई Surface Area है ही नहीं। मतलब इसका बेस और ऊपर वाला बेस और नीचे वाला बेस दोनों जो है एकदम ओपन है। तो आपको यहाँ पर टोटल Surface Area का मतलब ये समझना है कि इसमें कर्व्ड Surface Area जो निकालेंगे वही टोटल Surface Area है, दैट्स इट। तो सॉल्यूशन हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर लिखना पड़ेगा कि here, here, uh, perimeter of, perimeter of the base of the cylinder generated या फिर of the cylinder is equal to कितना हो जाएगा? देखिए पेरीमीटर मिलेगा आपको। यहाँ पर जब फोल्ड करेंगे ना तो ये पेरीमीटर मिल जाएगा, मीन्स सर्कमफ्रेंस मिल जाएगा सर्कल का, और वही मिलेगा आपको 20 सेंटीमीटर। मीन्स आपको क्या मिल जाएगा? एक्चुअली मिल जाएगा two pi r is equal to twenty centimetre. और ये आपको ध्यान रखेंगे, यहाँ से आपको रेडियस निकालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप टोटल Surface Area जब निकालेंगे या फिर कर्व Surface Area निकालेंगे तो उसमें टू पाई आर की जगह पर 20 सेंटीमीटर रख दीजिएगा, है कि नहीं। अब हमें क्या पता है, इसका हाइट तो पता ही है 44 सेंटीमीटर है, ठीक है, ये 44 सेंटीमीटर है यहाँ से लेकर के यहाँ तक। तो हमें निकालना है टोटल Surface Area. तो सिंस यहाँ पर जो है इस केस में जो टोटल Surface Area होगा, total surface area of the cylinder is equal to total surface area of the cylinder is equal to curved surface area of the cylinder, curved surface area of the cylinder. तो यहाँ पर निकल जाएगा आपका total surface area is equal to curved surface area. तो कर्व Surface Area किसके बराबर होता है? टू पाई आर एच के बराबर होता है। और इसमें टू पाई आर की वैल्यू यहाँ पर हमें पता है, टू पाई आर की वैल्यू कितना है? 20 सेंटीमीटर। तो यहाँ लिख देंगे 20 centimetre multiplied by height. Height कितना है? Height is equal to length of this, uh, rectangular sheet of paper, means, uh, height is, लिख देंगे डायरेक्टली यहाँ पर 44, 44 सेंटीमीटर, और यहाँ पर ब्रैकेट में लिख देंगे यहाँ पर कि h is equal to length of the paper, of the paper, okay. तो यहाँ से आपको मल्टीप्लाई करने पे क्या मिलेगा? यहाँ मिलेगा आपको टू फोर जा एट एंड टू फोर जा एट, और ये जीरो हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आपका है total surface area of this cylinder generated, okay. तो इसका जो है कर्व Surface Area ही इक्वल है टोटल Surface Area के, और वही आपका आंसर होगा, means forty four eight hundred eighty centimetre square. Thank you so much for watching, bye.